दोस्तों, मेरा नाम Supreet और चैनल का नाम स्टडी विद Supreet. आज मैं आपको सेंटेंस के बारे में बताने वाला हूँ। पहली वीडियो मैं इंग्लिश की डाल चुका हूँ, जिसका नाम है इंट्रोडक्शन ऑफ इंग्लिश। नहीं देखी हो तो ज़रूर देख लें। आज ये इंग्लिश का पहला टॉपिक है, तो इंट्रोडक्शन था। ये मेनली नाइन्थ और टेंथ के लिए है, वैसे ये कोई भी पढ़ सकता है क्योंकि सबको पता होना चाहिए सेंटेंस होता क्या है। और सब लोग ज़रूरी सब्सक्राइब कर दें और शेयर कोई नहीं करता है तो इसीलिए सब लोग प्लीज़ सब शेयर कर दें। तो आज पढ़ाने वाला हूँ ये सेंटेंस यानी वाक्य। होता क्या है सेंटेंस। सब जब पढ़ते हैं कि सेंटेंस बनाया है हमने, ये बनाया है, वो बनाया है, लेकिन सेंटेंस होता क्या है, यानी सेंटेंस क्या होता है तो सुनो, शब्दों का ऐसा समूह, शब्दों का ऐसा समूह जो स्पष्ट अर्थ देता है सेंटेंस कहलाता है। क्या बताया? शब्दों का ऐसा समूह जो स्पष्ट अर्थ देता है सेंटेंस कहलाता है। इंग्लिश में क्या लिखेंगे? एक group of words, a group of words which makes complete sense is called sentence. तो यानी क्या बताया? एक ग्रुप माने समूह, ऑफ वर्ड्स माने शब्दों का, यानी शब्दों का ऐसा समूह विच जो मेक्स माने बनाता है, कंप्लीट माने पूरा और सेंस माने अर्थ। तो यानी शब्दों का ऐसा समूह जो पूरा अर्थ बनाता है सेंटेंस कहलाता है। जैसे कि एग्जाम्पल देखते हैं, क्या बताया? पूरा अर्थ बताना चाहिए एग्जाम्पल। जैसे लिख दिया कहीं राम, तो ये कोई सेंटेंस है, राम कोई सेंटेंस है, राम से क्या पता चल रहा है कौन राम है, क्या राम है। और लिख दिया राम इज, राम इज राम है, क्या राम है, ये कोई सेंटेंस है। तो यानी पूरा अर्थ देना चाहिए तभी वो सेंटेंस माना जाएगा, वरना सेंटेंस नहीं माना जाएगा। जैसे लिख दिया Ram is a good boy, तो ये देखो Ram is a good boy, Ram एक अच्छा लड़का है। यहाँ पे एक सही अर्थ स्पष्ट हो रहा है, तो इसीलिए ये एक सेंटेंस है। यानी क्या है, Ram is a good boy. अब आते हैं सेंटेंस के प्रकार। तो सेंटेंस मुख्यतः पांच प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? पांच प्रकार के। पहला होता है एसर्टिव सेंटेंस। क्या होता है? एसर्टिव सेंटेंस। दूसरा आ जाता है इंटेरोगेटिव सेंटेंस।
इंटेरोगेटिव सेंटेंस। तीसरा आ जाता है Imperative sentence, Imperative sentence. चौथा आता है Exclamatory sentence. क्या आता है? Exclamatory sentence. पांचवा आता है optative sentence. क्या आता है? Optative sentence. यानी सबसे पहले सेंटेंस पढ़ लिया, क्या होता है? एक group of words which makes complete sense is called sentence. यानी शब्दों का ऐसा समूह, शब्दों का ऐसा समूह जो एक पूरा अर्थ देता है, सेंटेंस कहलाता है। सेंटेंस कितने प्रकार के होते हैं? पांच प्रकार के होते हैं, नाइन्थ और टेंथ क्लास तक। Assertive sentence, interrogative sentence, imperative sentence, exclamatory sentence और optative sentence. अब इनकी बारी इनको करते हैं कि एसर्टिव क्या होता है, इंट्रोगेटिव क्या होता है, Imperative क्या होता है। ठीक, एसर्टिव को हिंदी में बोलते हैं साधारण वाक्य। क्या बताया? साधारण वाक्य। इंटेरोगेटिव को बोलते हैं प्रश्नवाचक वाक्य। कहता है प्रश्नवाचक वाक्य। Imperative को आज्ञा सूचक वाक्य, आज्ञा सूचक वाक्य। Exclamatory को विस्मय बोधक वाक्य, विस्मय बोधक वाक्य। अब आता है optative मतलब इच्छा सूचक। क्या आता है? इच्छा सूचक वाक्य। ठीक, ये तो सब की हिंदी जान ली। अब एक एक करके सबको जानते हैं कि एसर्टिव क्या होता है, इंट्रोगेटिव क्या होता है, Imperative क्या होता है और Exclamatory और optative क्या होता है। सबसे पहले करते हैं कि एसर्टिव क्या होता है। एसर्टिव को बोलते हैं साधारण, तो यानी ऐसा वाक्य जिसमें किसी कार्य का, किसी काम का होना या ना होना बताया जाता है, साधारण वाक्य कहलाता है। क्या होता है? ऐसा सेंटेंस जिसमें किसी काम का होना या ना होना बताया जाता है, एसर्टिव सेंटेंस कहलाता है। एसर्टिव सेंटेंस के अंदर दो भाग आ जाते हैं। पहला होता है एफर्मेटिव, क्या होता है? एफर्मेटिव, और दूसरा होता है निगेटिव। क्या होता है? निगेटिव। तो एसर्टिव के अंदर कौन से आ जाते हैं? एफर्मेटिव और निगेटिव। ये सब जानते हो कि एफर्मेटिव क्या होता है और निगेटिव क्या होता है। एफर्मेटिव को पॉजिटिव भी बोल देते हैं। तो एफर्मेटिव क्या होता है? ऐसा सेंटेंस जिसमें कार्य का होना दर्शाया जाता है, एफर्मेटिव कहलाता है। जैसे कि एग्जाम्पल, राम ईट्स फूड, यानी राम खाना खाता है, तो ये खाना का हो, खाने का होना दर्शा रहा है ना, तो ये कैसा सेंटेंस है? एक एफर्मेटिव सेंटेंस है और साथ में ये एक एसर्टिव सेंटेंस भी है क्योंकि ये साधारण वाक्य है। और इंट्रोगेट निगेटिव का एक example, Ram does not eat food, यानी राम खाना नहीं खाता है। तो इसमें किसी काम का होना नहीं दर्शाया, यानी खाना नहीं खाता है। तो ये क्या हो गया? निगेटिव, और साथ में क्या हो गया? असर्टिव। तो असर्टिव सेंटेंस समझ में आ गया होगा कि असर्टिव सेंटेंस वह सेंटेंस होता है जिसमें किसी काम का होना या ना होना दर्शाया जाता है। इसके अंदर दो भाग आ जाते हैं, पहला एफर्मेटिव और दूसरा निगेटिव। एफर्मेटिव वह होता है जिसमें काम का होना दर्शाया जाता है और निगेटिव ऐसा वो होता है जिसमें काम का नहीं होना दर्शाया जाता है। और यहाँ पे असर्टिव सेंटेंस खत्म होता है। अब अगला आता है इंटेरोगेटिव। सब जानते होंगे कि इंटेरोगेटिव सेंटेंस क्या होता है। क्या आता है? इंटेरोगेटिव। इंटेरोगेटिव सेंटेंस भी दो तरीके का होता है। इंटेरोगेटिव पहले होता क्या है, इसमें एक प्रश्न पूछा जाता है, कब, क्यों, कहाँ, कैसे आदि शब्द इसमें लगे होते हैं। वो सब कौन से होते हैं? इंटेरोगेटिव सेंटेंस होते हैं। इसलिए दो दो प्रकार के होते हैं। एक सिंपल इंटेरोगेटिव, क्या होता है? एक सिंपल इंटेरोगेटिव, एक होता है डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव। ठीक, एक होता है सिंपल इंटेरोगेटिव और दूसरा क्या होता है? W H interrogative. Simple interrogative वह इंटेरोगेटिव सेंटेंस होता है जिसका आंसर सिर्फ हम एक वर्ड यानी यस और नो में दे सकते हैं। क्या होता है? सिंपल इंटेरोगेटिव ऐसा सेंटेंस होता, ऐसा इंटेरोगेटिव सेंटेंस होता है जिसका हम आंसर एक शब्द यानी यस या और नो में दे सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल, क्या वह खाना खाता है? क्या लिखा? क्या वह खाना खाता है? इसका इंग्लिश में करेंगे तो क्या आएगा? Does he eat food. Does he eat food. तो ये क्या है? सिंपल इंटेरोगेटिव है। इसका हम आंसर यस और नो में दे सकते हैं, क्योंकि पूछा क्या वह खाना खाता है, तो यस या नो। खाता होगा तो हाँ बोल देंगे, नहीं खाता होगा तो नहीं बोल देंगे। समझ में आया कि सिंपल इंटेरोगेटिव क्या होता है? ऐसा इंटेरोगेटिव जिसका आंसर हम सिर्फ एक शब्द यस या नो में दे सकते हैं, सिंपल इंटेरोगेटिव सेंटेंस कहलाता है। अब आता है W H interrogative. W H interrogative ऐसा इंटेरोगेटिव सेंटेंस होता है जिसमें प्रश्न पूछते हैं और उसका आंसर एक शब्द में नहीं दे सकते, पूरा बताना पड़ता है, तो वो होता है डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव। जैसे एग्जाम्पल, तुम कहाँ रहते हो। डब्ल्यू एच इंटेरोगेटिव में कब, क्यों, कहाँ, कैसे आदि वाक्य आदि शब्द प्रयोग होते हैं। तुम कहाँ रहते हो तो आएगा where Do you live. अब इसका आंसर दिया जाएगा तो क्या एक शब्द में दे दोगे? कोई पूछे तुम कहाँ रहते हो, कह दोगे यस, कह दोगे नो, तो कि क्या एक आंसर है? कोई कहेगा जी पागल है, कहेगा तुम कहाँ रहते हो, कहेंगे यस। तो इसका आंसर हम एक शब्द में नहीं दे सकते हैं, तो इसका आंसर हम देंगे कि मैं बरेली में रहता हूँ, I live in Bareilly. समझ में आया क्या होते हैं? सबसे पहले इंटेरो इंटेरोगेटिव वे सेंटेंस जिसमें प्रश्न पूछा जाता है किसी व्यक्ति से, और इन सेंटेंस के अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह यानी क्वेश्चन मार्क लगा होता है। इसके दो भाग होते हैं, पहला होता है सिंपल इंटेरोगेटिव। सिंपल इंटेरोगेटिव ऐसा सेंटेंस होता है जिसमें प्रश्न पूछने पर हम आंसर सिर्फ एक या एक एक वर्ड में दे सकते हैं। एक वर्ड कौन से हैं, यस या नो। डब्ल्यू एच इंटरोगेटिव कौन सा होता है, जिसमें डब्ल्यू एच वर्ड आ जाते हैं, जैसे कि what, where आदि आ जाते हैं, और इनका आंसर हम एक शब्द में नहीं दे सकते, पूरा हमें बताना पड़ता है। तो यहाँ पे इंटरोगेटिव खत्म होता है। अब अगला सेंटेंस की बारी आती है। अगला क्या है, Imperative sentence. Imperative sentence, imperative sentence हम अपने जीवन में बहुत यूज करते हैं। Imperative sentence होते क्या हैं? सबसे पहले Imperative sentence वे होते हैं जिसमें आज्ञा, क्या है, आज्ञा, परमिशन, ऑर्डर आदि आते हैं, वो Imperative sentence कहलाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल, यहाँ आओ, सब लोग कहते हैं यहाँ आओ, तो क्या होगा इसकी इंग्लिश कम here. क्या होगा, कम here. यानी Imperative sentence वो होते हैं जिसमें आज्ञा, ऑर्डर आदि दर्शाए जाते हैं, Imperative sentence कहलाते हैं। और ये हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से स्टार्ट होते हैं। क्या होता है Imperative sentence, क्या होते हैं? ऐसे सेंटेंस जिसमें आज्ञा, ऑर्डर आदि का बोध होता है, Imperative sentence कहलाते हैं। और ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से शुरू होते हैं। तो Imperative sentence समझ में आ गया होगा। अब आता है अगला Exclamatory sentence. क्या आता है? Exclamatory, exclamatory sentence. Exclamatory sentence को हिंदी में बोलते हैं विस्मय बोधक वाक्य। जी ऐसे सेंटेंस जिसमें अंदर से भाव उत्पन्न होता है, अचानक का भाव उत्पन्न होता है, वे Exclamatory sentence कहलाते हैं। जैसे अचानक हृदय में से कोई भी शब्द निकल जाए वो Exclamatory sentence कहलाते हैं। इसमें ओ, हुर्रे, एलास आदि शब्द प्रयोग होते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल, और इसमें एक्सक्लेमेशन साइन लगता है, एक्सक्लेमेशन साइन ये होता है, क्या लगता है? एक्सक्लेमेशन साइन लगता है। जैसे कि वाह, क्या बताया? शाबाश, हमने मैच जीत लिया है। क्या था? शाबाश, हमने मैच जीत लिया है। तो इसकी इंग्लिश क्या बनती है? Bravo, bravo exclamation mark we have won the match. तो Exclamatory sentence क्या बताया हमने कि ऐसे सेंटेंस जिसमें अचानक से हृदय से एक कई वर्ड निकलते हैं, वो है वर्ड एक्सक्लेमेटरी वर्ड कहलाते हैं, जैसे कि ओ, हुर्रे, एलास आदि। और इनके अंत में एक्सक्लेमेशन, एक्स, एक्सक्लेमेटरी वर्ड के आगे एक्सक्लेमेशन साइन लगा होता है, वे एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस कहलाते हैं। जैसे शाबाश, हमने मैच जीत लिया है, bravo we have won the match. देखो ब्रेवो एक्सक्लेमेटरी वर्ड आ गया और एक्सक्लेमेशन साइन आ गया। समझ में आया एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस क्या होते हैं? अब आता है आखिरी सेंटेंस और पांचवा सेंटेंस कौन सा होता है? Optative sentence. क्या होता है? Optative sentence. Optative sentence कौन से होते हैं? Optative sentence को हिंदी में बोलते हैं इच्छा सूचक वाक्य। क्या बोलते हैं? इच्छा सूचक, लेकिन इसमें सिर्फ इच्छा नहीं होती है। Optative sentence बे सेंटेंस होते हैं जिसमें इच्छा, कर्स, कर्स माने बुरा भला चाहना, इच्छा, कर्स आदि दर्शाए जाते हैं, optative sentence कहलाते हैं। इसमें मुख्यतः मे शब्द लगता है। क्या होता है? इसमें मुख्यतः मे शब्द का यूज होता है, optative sentence कहलाते हैं। इसमें इच्छा और कर्स आदि दर्शाया जाता है। इच्छा, कर्स और प्रे यानी प्रार्थना दर्शाई जाती है। जैसे कि एग्जाम्पल, तुम पास हो जाओ। इसमें इच्छा दर्शा रहा है कि तुम पास हो जाओ, ये कोई सा सेंटेंस थोड़ी है, ये एक optative, ये कोई टेंस नहीं है, ये एक optative sentence है। क्या है? तुम पास हो जाओ, इसमें एक इच्छा दर्शाई जा रही है। तो ये कैसे बनता है? मे you pass. क्या है? मे you pass. ये तो एक इच्छा का हो गया। और एग्जाम्पल दूसरा कर्स का, बाहर में जाओ। ठीक, ठीक है, बाहर में, इसमें देखो कर्स आ रहा है, आ रहा है कर्स आ रहा है कि वो उसका बुरा चाह रहा है, तो ये कैसे बनेगा? मे you Go to hell. तो सेंटेंस यहीं पे समाप्त होता है। सेंटेंस सबसे पहले क्या पढ़ाया था कि क्या होता है, शब्दों का ऐसा समूह जो एक पूर्ण अर्थ देता है सेंटेंस कहलाता है। पांचों प्रकार होते हैं, कौन कौन से? Assertive, interrogative, Imperative, Exclamatory और ऑप्टेटिव। इन सब सेंटेंस को मैंने समझा दिया है। तो आज की क्लास यहीं पे ख़त्म होती है। समझ में आई हो तो लाइक करना, शेयर करना और अपने दोस्तों को बहुत शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।